डिफेंस एक्सपो के जरिए यूपी में विकास की नई इबारत लिखी जाएगी। एक्सपो के सहारे प्रदेश में 50,000 करोड़ का निवेश आने के आसार हैं। इससे इसमें से 3700 करोड़ के निवेश के प्रस्ताव तो सिर्फ बुंदेलखंड डिफेंस कॉरिडोर के लिए हैं। इसके उलट तमिलनाडु डिफेंस कॉरिडोर के लिए अभी तक सिर्फ 3100 करोड़ निवेश के प्रस्ताव आए हैं। ये बढ़त यूं ही नहीं है। दरअसल इन्वेस्टर समिट, नए एक्सप्रेसवे और नई नीतियों ने निवेशकों की नजर में प्रदेश की छवि बदल दी है। यही कारण है कि निवेशकों को दूसरे राज्यों से के मुकाबले यूपी ज्यादा रास आ रहा है। प्रदेश सरकार ने निवेशकों के लिए अलग-अलग सेक्टर के लिए नई नीतियां घोषित की हैं। सरकार ने 15 से ज्यादा ऐसी पॉलिसी बनाई है जिसके तहत निवेशकों के लिए छूट का प्रावधान है। ये भी निवेश बढ़ाने की बड़ी वजह है।